आज हम बात करेंगे कि freelance marketplace बैसिकली क्या होती है और किस तरह से वो काम करती है तो बेसिकली last lectures के अंदर हमने basic basic सा देखा कि तो आपके पास आपको कोई भी चीज़ खरीद नहीं है आप बजार जाते हैं उसकी पेमिट करते हैं और वो चीज़ खरीद लेते हैं तो आप अगर देखा जाये तो एक मार्किट के अंदर गए और डिजाइड शॉप की उपर गए और वहां से जो भी चीज़ आपको बाइ करनी थी कोई service या कोई product आपने उसकी payment दी और वो product खरीद लिया तो इसी तरह से digitally different marketplaces हैं जहां पर buyers और sellers अकठे होते हैं और buying and selling करते हैं अगर कोई buyer है उसको कोई चीज बाय करनी है तो वह आप से वह चीज बाय कर सकता है और और आप seller हैं आप वहां पे अपनी services या अपने products जो हैं वो online offer कर सकते हैं राइट क्योंकि हम बात करें फ्रीलांस marketplace के तो probably हम बात करेंगे services offering की तो यहां पे हम रपास काफी सारी market places हैं जिनके अंदर फाइवर आ जाता है अपपर का जाता है गुरू पेपल पर आवर फ्रीलांसर डाट कॉम यह बेसिकली कुछ websites हैं जिनके उपर जिन लोगों को कोई चीज कोई बंदा specific skills का required होता है वो अपनी job post करते हैं और different लोग क्या करते हैं वहां पर apply करते हैं उस जौब के ऊपर और उनका जो contract है आपस के अंदर online हो जाता है और आपस में वह एक दुसरे को काम करके देते हैं और जो भी payments प्लेस के उपर और उस marketplace के अंदर हमारी specific profile के उपर आता है और वहां पर देखते हैं हमने service लगाई हुई है कि पचास डॉलर के अंदर हमें आपको लोगों बना के दे देंगे अगर उसको लोगों चाहिए होगा तो हम से contact करेगा हम उसको लोगों बना के देंगे और simple अप कर सकते हैं फ्रिलांसिंग कर सकते हैं और इनको हम freelance market places काता है इनकी majorly दो एक साम है एक traditional marketplace और non-traditional marketplaces तो इनके about next lecture के अंदर बात करेंगे कि difference क्या है traditional marketplace के अंदर और non-traditional marketplace के इंदर तो मिलते हैं इंशाला next lecture के अंदर till then keep learning keep exploring Allah आपीस